Class two subject science lesson eight shelter and clothes आश्रय और कपड़े। आइए इस पाठ में हमें किस किस टॉपिक पर पढ़ना है हुए हम जानें। अस्थाई घर, टेंट, हाउसबोट, झोपड़ियाँ, इग्लू, कारवां। स्थायी मकान, बंगला, अपार्टमेंट, छतों के प्रकार, घर की सामग्री, अच्छे घर। कपड़े हम पहनते हैं ग्रीष्म ऋतु में, शीत ऋतु में, वर्षा ऋतु में। हम सभी लोग घरों में रहते हैं। घर वह जगह है जहाँ हम रहते हैं और सुरक्षित महसूस करते हैं। हमारा घर हमें गर्मी, सर्दी, बारिश और हवा से बचाता है। ये हमें जंगली जानवरों और चोरों से भी बचाता है। लोग विभिन्न प्रकार के घरों में रहते हैं। मकानों को अस्थायी और स्थायी के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। टेम्पररी हाउस, अस्थायी घर। कुछ घर एक जगह पर स्थिर नहीं होते हैं। इन्हें मोड़ा जा सकता है या एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। ये अस्थायी घर हैं। ये सस्ते हैं और इन्हें आसानी से बनाया जा सकता है। टेंट्स, तंबू। तंबू कैनवास और रस्सियों से बनाए जाते हैं। ये पोर्टेबल है। इन्हें लगाना आसान है। जो लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं वे तंबू का उपयोग करते हैं। सैनिक, पर्वतारोही और शिविरार्थी तंबू का उपयोग करते हैं। ज्ञान बक्सा। आजकल तंबू सिंथेटिक सामग्री से भी बनाए जाते हैं। हाउस बोट। हाउस बोट पर घर होते हैं। नावें, वे लकड़ी के बने होते हैं। ये पानी पर तैरते रहते हैं। ये घर कश्मीर में झीलों पर पाए जाते हैं। हट्स, झोपड़ियाँ। झोपड़ियाँ मिट्टी, पुआल और बांस से बनी होती हैं। ये छोटे और कच्चे घर हैं। ये गांवों में पाए जाते हैं। इग्लू, कुछ बहुत ठंडे देशों में घर बर्फ के बने होते हैं। इन्हें इग्लू कहा जाता है। ऐसे घर अंदर से गर्म होते हैं। नॉलेज बॉक्स एस्किमो इग्लू में रहते हैं। कारवां, कारवां मकान होते हैं। पहिए, इन्हें कहीं भी ले जाकर पार्क किया जा सकता है। खाना बदोश, खाना बदोश कारवां। परमानेंट हाउस, स्थायी मकान, जब लोगों को चाहिए। लंबे समय तक किसी स्थान विशेष पर रहकर वे पक्का मकान बनाते हैं। लोग रह सकते हैं। ये घर कई वर्षों से हैं। ज्ञान बक्सा, जिस घर में हम अपने परिवार के साथ रहते हैं उसे घर कहते हैं। बंगला, बंगला एक बड़ा घर है जिसमें बगीचे की जगह होती है। यह ईंटों, सीमेंट और लोहे की छड़ों से बना है। आइए करें, आपके घर में आपका पसंदीदा कमरा कौन सा है? अपार्टमेंट, एक अपार्टमेंट बहुत ऊंची इमारत हो सकती है। ये वास्तव में जगह बचाने के लिए बनाया गया है। प्रत्येक घर को फ्लैट कहा जाता है। ज्ञान बक्सा, अपार्टमेंट बड़े कस्बों और शहरों में पाए जाते हैं। टाइप्स ऑफ रूफ्स, छतों के प्रकार। घरों की छतें विभिन्न प्रकार की होती हैं।
वे समतल या ढलान वाले हो सकते हैं। झोपड़ियों की छत आमतौर पर ढलानदार होती है। अधिकांश मैदानी घरों की छतें सपाट होती हैं। इग्लू की छत गुंबद के आकार की होती है। छतें फूस या स्लेट की भी बनाई जा सकती हैं। गूंथना। घर की सामग्री। घर विभिन्न सामग्रियों से बने होते हैं। लोग घर बनाने के लिए पुआल, मिट्टी, सूखे पत्ते, ईंटें, सीमेंट, लकड़ी, बांस और टाइल्स का उपयोग करते हैं। अच्छे घर। एक घर में अच्छा होना ही चाहिए। हवादार। इसमें ताजी हवा और धूप आने के लिए दरवाजे और खिड़कियां होनी चाहिए। हमें अपने घर की देखभाल करनी चाहिए। हमें इसे साफ सुथरा रखना चाहिए। हमें कूड़ेदान को नियमित रूप से खाली और साफ करना चाहिए। हमें अपने खिलौने और किताबें उनकी जगह पर रखनी चाहिए। हमें नियमित रूप से मकड़ी के जाले साफ करने चाहिए और घर की साफ सफाई करनी चाहिए। Clothes we wear. हम जो कपड़े पहनते हैं, निम्नलिखित कपड़ों को उनके उपयुक्त जोड़े बनाकर मिलाएं। हम अपना शरीर ढकने के लिए कपड़े पहनते हैं। कपड़े हमें धूप, हवा, बारिश और ठंड से बचाते हैं। कपड़े हमें स्मार्ट भी दिखाते हैं। हम अलग अलग मौसम में अलग अलग कपड़े पहनते हैं। इन समर, गर्मियों में, गर्मियों में हम हल्के रंग के ढीले ढाले सूती कपड़े पहनते हैं। ये पसीने को सोख लेते हैं और हमें ठंडा रखते हैं। इन विंटर, सर्दियों में, सर्दियों में हम खुद को गर्म रखने के लिए ऊनी कपड़े पहनते हैं। वे वूई से बने हैं। ज्ञान बक्सा ऊन हमें भेड़ से प्राप्त होता है। इन रेनी सीजन, बरसात के मौसम में हम रेनकोट पहनते हैं और जब हम बारिश में बाहर जाते हैं तो छाता का उपयोग करते हैं। रेनकोट प्लास्टिक या रबर से बनाया जाता है। वे हमें भीगने से बचाते हैं और सूखा रखते हैं।